नमस्कार, Laxmi Narayan Jyotish Kendra में आप सभी का स्वागत है। पंडित एपी शुक्ला। आज का विषय आपको समझ में आ रहा होगा, हस्तरेखा से संबंधित विषय है और ऐसे एक बिंदु को मैं लेके आया हूं आपके सामने जो जीवन के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप व्यवसायी हैं, अगर आप कहीं इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं धन, भले आप नौकरी पेशा हैं, कहीं किसी ने कहा कि ये धन यहां लगा दो और इससे आपको लाभ मिलेगा, या फिर कह लीजिए कोई शुरुआत करने जा रहे हैं, नौकरी छोड़ के आप शुरुआत करने जा रहे हैं, तो देख लीजिएगा ये रेखाएं। जो रेखाएं मैं आज बताने जा रहा हूं ये दिखाती हैं कि 90% नहीं, ये 99% दिखाती हैं कि जातक का धन खर्च होने वाला है या खराब होने वाला है। सतर्क हो जाइए। केवल सतर्कता के लिए ही मैं वीडियो बनाता हूं और रेखाओं के बारे में आपको बताता हूं। अगर ये रेखाएं हैं तो अपने आप पे भरोसा मत करिएगा। अगर ये रेखाएं हैं तो अपने आप पे भरोसा मत करिएगा, सिर्फ अपनी मेहनत पे भरोसा करिएगा, अपनी आंखों पे भरोसा करिएगा और अपने दिमाग पे भरोसा करिएगा और दूसरे को ऊपर छोड़ दीजिए। आप बहुत सोच समझ के चलिएगा। अगर ये रेखाएं उत्पन्न हो रही हैं तो, या पहले से बनी है तो। एक चीज मैं और यहां पर ये कहना चाहूंगा, मेरे वीडियो के नीचे बहुत सारे लोग अलग-अलग तरीके के जो है फलातांत्रिक या अलग कुंडली विश्लेषण या अपने नंबर डाल देते हैं। हालांकि समय-समय पे जो है इनको जो है डिलीट किया जाता है, लेकिन इन वीडियो से जो भी डालते हैं नंबर, इन नंबरों से या तांत्रिकों से या अन्य ज्योतिष के जो है जानकार हैं जो मेरे कमेंट बॉक्स में जो है कि आप अपना हस्तरेखा का निर्माण जो है दिखवा सकते हैं फला नंबर पे, उससे मेरा कोई मतलब नहीं है। मेरे नंबर केवल स्क्रीन पे चलते हैं और डिस्प्ले में चलते हैं। डिस्प्ले में आप जो देख रहे हैं नीचे वो नंबर केवल है, अन्यथा मेरे संस्था का कोई और नंबर नहीं है। केवल ये दो नंबर हैं। कभी भी संपर्क करना हुआ तो इन दो नंबर पे आप संपर्क करके मुझसे जो है अपने हस्तरेखा और जन्म पत्रिका दिखवा सकते हैं, अन्यथा और कोई नंबर हमारी संस्था के नहीं। और एक चीज़ और मैं यहाँ कहना चाहूँगा, बहुत लोग अपना नंबर छोड़ देते हैं वीडियो के नीचे। हमारी तरफ से कभी किसी को कोई फ़ोन नहीं किया जाता है। जब किसी का कोई फ़ोन आता है तो उसका रिस्पॉन्स जरूर दिया जाता है और 100% जो है ये श्योर रहता है कि अगर किसी का फ़ोन आया है, अगर संबंधित चीज़ से जो है उसने दिखवाने की अपनी जो है व्यवस्थाएं भेजी हैं तो उसका 100% जो है जवाब दिया जाता है, या फिर उसकी रेखा या हस्तरेखा या जन्म पत्रिका देखी जाती है। केवल ये दो नंबर जो चल रहा है उस पर। चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं एक बात कहना चाहूँगा आप लोग से, इन रेखाओं को देख लीजिएगा, जो लोग सीख रहे हैं वो इस रेखाओं को रट लीजिएगा। ये रेखाएं हैं और इनको काम करना है। भले आप जो है अपने हाथ पे रेखा देखिएगा, अगर ये रेखा है तो समझिएगा कि आने वाला समय थोड़ा सा पीड़ादायी है और थोड़ा सा सतर्क होके चलें। देखिए सूर्य की उंगली है, सूर्य के पास से एक रेखा जो है ऐसे करके आ रही है, भाग्य रेखा हटा देते हैं, एक रेखा ऐसे आ रही है, तो कहीं ना कहीं ये राजयोग को दिखाती है। ये दिखाती है जातक जो है धनी होगा, धन की स्थिति बहुतायत में होगी। अब इसमें जो है ये रेखा मान लीजिए मोटी होने लग जाए, जब तक रेखा सामान्य थी, कटी फिटी नहीं थी, तब तक ये दिखाती, दिखा रही थी कि और खूब धन कमाएगा भी जातक, ये दिखा रही थी जातक पास धन की स्थिति बेहतर है, धन जातक के पास आता रहे, रहेगा। अब यहां दुर्भाग्य क्या पकड़ता है, ये रेखा गाढ़ी होने लगी या फिर रेखा टूटने लगी। अब ये बहुत बड़ा जो है दुर्योग कहलाएगा, या फिर कह लीजिए कि आने वाले समय में स्वास्थ्य या धन का नुकसान होने वाला है। ये इस रेखा का बहुत महत्व है। बहुत लोगों की ऐसी रेखा हाथ में होती है और बाद में जो है, पंडित जी आपने सही कहा था, पहले सतर्क हो जाइए। मेरा काम केवल सतर्कता, आपके अंदर सतर्कता लेके आना है, सतर्क रहिए बस। ऐसे लोग जो है धीरे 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 जो है शून्यता की तरफ बढ़ते हैं, धन प्रतिष्ठा मान सभी चीजों को गंवाते हैं और उसका कारण जल्दबाजी, बुद्धि का भ्रष्ट हो जाना, जिसे कहते हैं बुद्धि का नाश हो जाना या भ्रष्ट हो जाना, जिसके कारण जो है अच्छा वाला नौकरी कर रहे थे, व्यवसाय में कहीं पैसा लगा दिया किसी के पास, वो डूब गया। ये स्थिति टूट जाना, ये गाढ़ी हो जाना, ठीक है, ये स्थिति को दिखाता है कि जब टूटने लगे तो धैर्य का परिचय दे दीजिएगा, ऊपर वाले का जो है हाथ पकड़ लीजिएगा। हाथ पकड़ने मतलब जो है कहीं ना कहीं जो है आ, आ, अपनी पूजा पाठ को अपनी ढाल बनाइएगा और धैर्य को अपना साहस। साहस जरूरी है, लेकिन सब चीज़ों में ज़रूरी नहीं है। कुछ रेखाएं मैं आपको और बताता हूँ जो इसी से संबंधित है और ये रेखा आने लगे तो सतर्क हो जाइएगा। देखिए इस जगह पे एक रेखा होना ये दिखाता है वैभव को, ये दिखाता है लक्ष्मी को, उसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। अगर एक रेखा है तो ये रेखा काफ़ी अच्छी कहलाएगी, धन के लिए, मान प्रतिष्ठा के लिए, सभी चीज़ों के लिए अच्छी है। अब होता क्या है, नीचे से दो फाड़ हो गई। अब दुर्भाग्य ने थोड़ा सा आपको घेरा। लोग कहते हैं फिश का साइन, फिश का साइन, ये है फिश का साइन। घर परिवार के कारण जो है कुछ ना कुछ ऐसा होगा, घर परिवार के कारण जो है आपको तरक्की करने में दिक्कत आएगी, चाहे वो स्वास्थ्य हो, चाहे किसी भी प्रकार से भी। कुछ ऐसी जिम्मेदारियों में आदमी बंध जाता है जिसके कारण दिक्कत आती है, चाहे वो स्वास्थ्य से संबंधित हो, चाहे पत्नी से परेशान हो या पति से परेशान हो या अन्य कोई कारण है। ये दिखाता है कहीं ना कहीं घर परिवार में जिम्मेदारियों के कारण जो है चीज़ें खराब होने वाली हैं। इसी रेखा को मैं बड़े स्तर पर बता रहा हूं आपको। ऊपर से दो फाड़ हो, ये मानिए कि जहां पर काम करते हैं वहां पर भी जो है पैर पकड़ के खींचने वाला जो है आपके लिए खड़ा हुआ है। ये धन को खराब करने वाली रेखा है। अब देखिए एक रेखा इधर आ गई, एक रेखा इधर आ गई। अब ये समझिए कि कहीं ना कहीं जो है ये रेखा कुछ सपोर्ट कर रही है और दुर्भाग्य कहां पकड़ता है, ये मत लगाइएगा धन अगर ये रेखा है तो। ये ऐसे भी हो सकती है, ये रेखा ऐसे भी हो सकती है, ये रेखा ऐसे भी हो सकती है, या फिर कह लीजिए ये हल्का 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 ऐसे ऐसे मिलती आई और ये कट गई, ये रेखा ऐसे भी हो सकती है। कोशिश ये करिएगा धन लगाने से पहले जो है दस बार सोच लीजिएगा। आपको तो लगेगा कि पंडित जी का डरा रहे हैं, डरा नहीं रहा हूँ, केवल समझा रहा हूँ। आंखों को खोल लीजिए बस, और कुछ मत करिए, थोड़ा सा आंखों को खोल लीजिए। ये रेखा ऐसी रेखा है कि बहुत होंगे, लाखों करोड़ों कुछ भी हो, अगर जिस दिन ये रेखा बनने लगी उस दिन जो है वो धीरे धीरे शून्यता की तरफ ले जाती है। भले पैतृक संपत्ति थी, घर परिवार बहुत बड़ा था, पिता की बहुत संपत्ति थी, ये रेखा जो है ये डुबाने को दिखाती है। ये रेखा इसके साथ में अगर ये भी रेखा है ये डुबाने को दिखाती है, ये शून्यता को दिखाती है। ऐसा व्यक्ति जो है बड़ी मेहनत करने के बाद हो सकता कुछ मिल जाए, बड़ी मेहनत करने के बाद हो सकता कुछ मिल जाए, इसके कारण थोड़ा कुछ मिल जाए, लेकिन समय पे गिरेगा तो बहुत बुरा गिरेगा। केवल इस रेखा को मैं बता दूं, अगर ये भी है तब तो दिक्कतें बहुत ज्यादा है, दिक्कतों का भंडार है। पकड़ लीजिएगा ईश्वर के पैर, माता पिता का जो है सम्मान करिएगा। ऐसे में जो है ये कहा जाएगा माता पिता से ऐसे लोगों को सुख नहीं मिलता है, और सुख ना मिलने का कारण व्यक्ति खुद होता है, या फिर कह लीजिए किसी ना किसी प्रकार से पिता से कष्टों को दिखाता है। गुरु की स्थिति अच्छी है, ये धन दिला दिया है, इसके बाद जो है धीरे धीरे ये स्थितियां जो मैंने आपको बताई, ये धन को चौपट करने की स्थिति है। भले राजा के घर पैदा हुए हैं, उसका कोई विशेष महत्व नहीं है। कुछ रेखाएं मैं आपको और बताता हूं। अंगूठा आपका चौड़ा है, अंगूठा आपका चौड़ा है, हाथ में बहुत लालपन नहीं है, उंगलियां आपकी छोटी हैं, उंगलियां छोटी हैं और हाथ की अंग, हथेली बड़ी है, मतलब ये हिस्सा बड़ा है और ये हिस्सा छोटा है, ठीक है। इस जगह पे एक तीर टाइप का निशान बन रहा है, या फिर कह लीजिए कि रेखा काट रही हो, या मोटी हो रही हो बीच से, या फिर आगे से मोटी हो रही हो, और अंगूठे का नाखून जो है चौड़ा है। ये निर्धनता को दिखाता है। भले धनवान के घर अगर पैदा हो गए फिर भी जो है ये निर्धनता को दिखाता है। ये संघर्ष को दिखाता है, परिवार से सुखों में कमी को दिखाता है। कोशिश ये करिएगा कि मेहनत पे ज्यादा भरोसा करिए, ऊपर वाले का आशीर्वाद लीजिए, क्योंकि ये काहिल भी बना देगा, या फिर कह लीजिए कि ये आपको जो है दूर भगाएगा, कार्यों से दूर भगाएगा। कुछ भी मैं समझाऊं, कुछ अच्छा समझाऊं, मान लीजिए कोई पत्रिका दिखाता है, मैं अच्छा समझा रहा हूं उसको, उसको समझ नहीं आएगा, वो कहेगा पंडित जी जो है बिना बात का थोप रहे हैं, ये करो वो करो।
करने का मतलब केवल ये है, मैं सबसे पहले जो है प्राथमिकता देता हूं कि व्यक्ति खुद पूजा पाठ करे, उससे बढ़ के कोई पूजा पाठ नहीं है। पंडित जी के पास ना जाना पड़े। और सबसे बड़ा विकल्प ये है, जो आप खुद पूजा करते हैं तो पूरा शरीर आपका जो है ऑरा मुक्त होता है। ऐसा एक ऑरा बनता है जो आने वाले समय में दिक्कतें परेशानियों से कमी करेगा। पारिवारिक सुखों में कमी की रेखा है ये, पारिवारिक सुखों में कमी की रेखा है जो मैंने आपको बताया। और जिम्मेदारियां के ऐसे व्यक्ति जिम्मेदारी नहीं लेते, जिम्मेदारियों से भागते भी हैं। भले नाखून नाखून अगर चौड़ा है, अगर ये पतला भी है तो भी ये स्थिति बनती है, अगर चौड़ा है तो बहुत ज़्यादा दिक्कतें हैं। नशा ऐसे आदमियों को दूर रखना चाहिए, नशा नहीं पकड़ना चाहिए। नशा के कारण बहुत सारी चीज़ें जो है खराब होती हैं। और एक चीज़ और मैं ये कहूँगा कि ऐसी संगत में भी नहीं बैठना चाहिए जहाँ पर जो है नशा हो रहा हो। इतना परहेज करना चाहिए कि जहाँ पर व्यक्ति नशा कर रहे हैं वहाँ पर उनके साथ भी नहीं बैठना चाहिए। कुछ रेखाएं मैं आपको और बताता हूँ इसी संबंधित, जो ये दिखाती हैं कि व्यवसाय में नुकसान को। ये उंगली मान लीजिए, व्यवसाय में नहीं, अगर आप नौकरी पेशा हैं तो भी थोड़ा सतर्क रहिएगा। ये उंगली मानिए छोटी है, ठीक है, ये उंगली छोटी है और इस उंगली पे जो है एक जाल सा बन रहा है। पहले जो है खड़ी खड़ी तीन चार रेखाएं थीं, उसको काटने लग गई। पहले से है तो दिक्कतें ज़्यादा हैं, अगर बनने लग गई तो ये कहा जाएगा कि जातक जो है इसके कारण धन कमाया, इसके कारण धन आया, और ये जो है दुर्योग को दिखा रही है, दुर्भाग्य को दिखा रही है। ये उंगली छोटी है, इस पे जाल बन रहा है और थोड़ा सा ये उंगली जो है इस उंगली से नीचे है। बहुत सोच समझ के धन लगाइएगा। ऐसे लोगों को जल्दबाजी के कारण धन का नुकसान होता है कि मित्रों ने बताया या फला ने बताया कि यहां पर धन लगा दो और आपने धन लगाया, जिसके कारण आने वाले समय में एक समस्या आपने पाल ली। और कभी भी कर्ज लीजिएगा, बैंक से लोन लीजिएगा, बड़ा सोच समझ के लीजिएगा। बुद्धि का भ्रष्ट हो जाना या जल्दबाजी में जो है धन लगा देना, उसके बाद जो है एक संकट में फंस जाना, ये उसकी रेखा है। कुछ रेखाएं मैं आपको और बताता हूं। यहां से शुक्र के पर्वत से जो है दो रेखाएं आपकी जो है सीधी सीधी आ रही हैं, ठीक है। एक रेखा है तो भी नुकसान है, दो है तो बहुत ही नुकसान है। ऊपर से आके ये इस टाइप में हो सकती है, ये हो गई, ये गाड़ी होने लगे, या फिर कह लीजिए कि इस जगह पे दाग धब्बे टाइप के आ गए और उसके ऊपर से रेखा जा रही है, मतलब धब्बे का निशान बन रहा है, दाग धब्बे, उसके ऊपर से रेखा जा रही है। अगर दो नुकसान, दो निशान है तो ऐसे में कहा जाएगा भारी नुकसान। एक रेखा है और ये स्थिति आगे जाके दो फाड़ हो रही है तो नुकसान तो देगी, ये धन का नुकसान दिखाता है।
ऐसे लोगों को परिवार से भी जो है कहीं ना कहीं नुकसान की स्थिति बनती है, वैवाहिक सुखों में कमी आती है। हालांकि हम धन पे बात करने जा रहे हैं, अभी मैं जन्म पत्रिका में भी आपको बताऊंगा, कुछ सामान्य तरीके से बता दूंगा, तीन चार योग ऐसे बता दूंगा जो ये दिखाते हैं कि व्यक्ति को बहुत देख दाख के चलना चाहिए। दूसरी चीज, हाँ एक चीज और ध्यान रखिएगा, इसमें देख लीजिएगा, ठीक है, ये रेखा ही पर्याप्त है। अगर एक रेखा है और आ, आने आ, आगे जाके जो है दो रेखा में बट रही है या फिर जो है कई जगह से कट रही है, ठीक है, और बट रही है उसके बाद कट रही है, तो दिक्कतें ज़्यादा। इसका सपोर्ट करने के लिए गुरु का हिस्सा देख लीजिएगा, इसका सपोर्ट करने के लिए चंद्रमा, चंद्रमा पूर्ण गोलाई में है और ठीक ठाक सा उठा हुआ है। गुरु के हिस्से में जो है एक दो रेखाएं आ रही हैं, तो कहीं ना कहीं सपोर्ट तो करेगी, फिर भी परेशान तो होगा व्यक्ति। व्यक्ति को परेशान करने के लिए इतना काफ़ी है। उसके बाद एक रेखा और नीचे बन रही है, यहाँ पर हड्डी आ रही निकल रही है, तो बहुत ज़्यादा दिक्कतें हैं। बहुत सोच समझ के चलिएगा, आने वाले समय में कहीं ना कहीं धन का नुकसान होगा और वो लंबा नुकसान होगा। कुछ रेखाएं मैं आपको और बताता हूं इसी संबंधित। ये ऊपर से वी के आकार में जो है आपकी सूर्य रेखा ऊपर से वी के आकार में बन रही है और इसमें से जो है एक दो रेखा और निकली और एक ये रेखा इधर चली गई। अगर ये इतना भी है, ठीक है, ये इतना भी है, ये इतना भी है, तो भी नुकसान। ऐसे लोगों को जो भी काम करा करें बड़ा सोच समझ के काम करना चाहिए। जिसे समाज गलत कहता है ऐसे कार्यों में लिप्त नहीं होना चाहिए। ये मान प्रतिष्ठा में कमी को भी दिखाती है। या कुछ ऐसे सरकारी नियमों में फंस सकते हैं या सरकारी दंड के भी हकदार बन सकते हैं अगर ये स्थिति है तो। इसमें भी जो है कुछ रेखाएं अगर ऐसे आ रही है या ऐसे आ रही है, ठीक है, तो दिक्कतें बड़ी हैं, दिक्कतें छोटी नहीं हैं, दिक्कतें बड़ी हैं। इसके साथ में ये भी देख लीजिएगा, शुक्र की रेखा जो है ये टूट रही है और ऐसे करके जो है ये मछली के आकार की बन रही है और दो तीन रेखाएं जो है इसमें से निकल रही हैं। ये घूमी, ये मत करिएगा, कोशिश कर लीजिएगा, धन मत लगाइएगा जब तक ये स्थिति है। थोड़ा सा समय का इंतजार कर लीजिएगा। समय का इंतजार, जैसे जैसे चीज़ें अगर बेहतर दशा अंतरदशा आपकी अच्छी आने लगी या फिर कह लीजिए पत्रिका के हिसाब से सामान्य भाषा में समय अच्छा आने लगा तो ये रेखा धीरे धीरे जो है कम हो जाएगी और फिर लगा लीजिएगा। लेकिन मैंने अपने जीवन में देखा है, जीवन में मैंने देखा है, होता वही है जो हाथ में या पत्रिका में जो लिखा है। अगर हो सकता है कि किसी के माध्यम से चीज़ें बदलनी हो या कुछ उपायों के कारण चीज़ें बदलनी हो, वो भी पत्रिका के माध्यम से जो है होता है। नहीं तो कष्ट मिलना है तो मिलना है, बुद्धि पे पर्दा पड़ जाता है उस समय पे और आदमी व्यक्ति जो है धन लगा देता है।
डरा नहीं रहा हूं, केवल मैं समझा रहा हूं, केवल समझाने के लिए बैठा हूं। कुछ रेखाएं आपको और बताता हूं मैं, बस ये रेखाएं जो है हैं तो देख दाख लीजिएगा, सोच समझ लीजिएगा, उसके बाद ही धन का इन्वेस्टमेंट करिएगा। मंगल क्षेत्र से एक रेखा जो है आपकी भाग्य रेखा को काट के आगे जाए, मंगल क्षेत्र से एक रेखा आपकी भाग्य रेखा को काट के जाए और उसके बगल से दो तीन रेखाएं जो है निकल रही हों, इस जगह से दो से तीन रेखाएं निकल रही हो, मंगल क्षेत्र से काट के एक रेखा आपकी भाग्य की तरफ जाए। हाथ का अंगूठा जो है यहाँ से हड्डी निकली हुई है, ठीक है, हाथ की अंगूठी अंगुलियां जो है ये आपका जो है हिस्सा जो है एक उठा हुआ है, हड्डी टाइप की निकली हुई है। और सूर्य की उंगली जो है, सूर्य की उंगली जो आ, हाँ सूर्य की उंगली जो है आपकी शनि की उंगली से काफ़ी छोटी है, ठीक है, सूर्य की उंगली शनि की उंगली से काफ़ी छोटी है और गुरु की उंगली भी जो है सूर्य से छोटी हो। बात समझिएगा, ये मान लीजिए ये आपकी उंगली जो है यहां तक है और ये भी उंगली अगर ये लंबी है तो कहीं ना कहीं सपोर्ट कर जाएगा। ऐसे तो लोग बहुत आ, किस्मत के बहुत धनी होते हैं, जो गांव देहात में कहा जाता है गुदड़ी के लाल। अगर ये उंगली लंबी है और ये उंगली छोटी है और गुरु का पर्वत सामान्य सा भी उठाए बहुत तरक्की करते हैं, बहुत नाम होता है ऐसे लोगों को। पॉइंट आ गया तो मैंने आपको बता दिया कि अगर सूर्य की उंगली जो है आपकी छोटी है, गुरु की उंगली बड़ी है, और जब ऐसे करके देखेंगे तो गुरु का हिस्सा और शुक्र का हिस्सा जो है ऐसे एक बराबर है, बहुत तरक्की करते हैं ऐसे लोग। ऐसे के लोगों के पास जो है प्लान्स बहुत होते हैं, सोचने समझने की क्षमता बहुत होती है, सोचने समझने की क्षमता बहुत होती है। और ये सरकारी तंत्र में, सरकारी तंत्र या गवर्नेंस के जो इश्यूज होते हैं उनमें बड़ी पकड़ होती है कि बताओ फलाना इसको ऐसे काम करना चाहिए, इसको मतलब नेतृत्व करने की क्षमता और ये काबिलियत देती है कि बड़ा व्यक्ति बनाती है, देश समाज में जो है कहीं ना कहीं वो जाना जाता है। चलिए अपने विषय पे आते हैं। ये उंगली जो है सूर्य से छोटी है, अच्छा नहीं कहलाएगा, धन लीजिएगा, धन उधार मत लीजिएगा, और कहीं धन लगाना है तो बड़ा सोच समझ के लगाइएगा, नहीं तो आने वाले समय में पीड़ा मिलनी ही मिलनी है। ये मार्केश को दिखाती है, मार्केश मतलब जो है संघर्ष या पीड़ा में जीवन। जब दशा अंतर्दशा बेहतर होगी, हालांकि ये उंगलियों की स्थिति ये बता देती है कि जातक को संघर्ष जीवन पर्यंत जो है कहीं ना कहीं करना पड़ेगा। बहुत छोटी उंगली है तो उसके बाद ये स्थिति है तो जीवन में काफ़ी संघर्ष करना पड़ेगा। कुछ व्यवस्थाएं जो बदलेंगी संघर्षों के बाद बदलेंगी। उम्र का अगर मैं बता दूं 42 वर्ष और 56 वर्ष के बाद से जो है इस पीरियड में कहीं ना कहीं जो है परिस्थितियों में बढ़ोतरी होती है। ये पीरियड जो है काफ़ी अच्छा कहलाता है। कुछ रेखाएं मैं आपको और बताता हूं।
एक रेखा ये भाग्य रेखा मणिबंध से शुरू हुई और शनि उंगली के ऊपर चढ़ गई। बहुत बड़ी रेखा है, बहुत बढ़िया रेखा है, पंडित जी बताएंगे इससे बढ़िया रेखा कुछ हो ही नहीं सकती, इतनी लंबी भाग्य रेखा। जब ये शुरू हो जाए चढ़ना, ये पहले से नहीं चढ़ती है, ये समय के अनुसार चढ़ती है। जब ये चढ़ना शुरू हो जाए तो समझ लीजिए कि अब जो है बस अब थोड़ा धैर्य रख लीजिए, समय का इंतजार कर लीजिए। कोई ऐसी दशा लगने वाली है, कोई महादशा या अंतरदशा ऐसी लगने वाली है जो आने वाले समय में आपको पीड़ा देने जा रही है, पीड़ा देने जा रही है। किसी प्रकार का कोई नया काम शुरू करना है तो राय जरूर ले लीजिएगा, पूछ लीजिएगा, उसके बाद शुरू करिएगा, क्योंकि ये आने वाले समय में नुकसान पैदा ही करेगी। ऐसे लोगों को गाड़ी घोड़ा भी बड़ा सोच समझ के चलाना चाहिए। एक्सीडेंट का भी योग बनाती है, ऐसे लोगों को एक्सीडेंट का भी योग बनाती है, गाड़ी घोड़ा बड़ा सोच समझ के चलाना चाहिए। दूसरी चीज, ये मान ली भाग्य रेखा है। ये भाग्य रेखा किसी भी प्रकार से ये नहीं कहा जाएगा कि ये भाग्य रेखा काफ़ी अच्छी भाग्य रेखा है। ऐसे लोग जो है घर परिवार या मित्र या किसी गुरु के कारण जो है जीवन में तरक्की करते हैं, ये स्थिति है। तो अगर भाग्य रेखा पे अकारण या अचानक जो है रेखाएं बनने लग जाएं, ध्यान से समझिएगा, ये रेखाएं छोट पहले इतनी लंबी नहीं थी, चार पांच रेखा जो है ये काटने लगी। हो सकता है मैं तो कई रेखाएं बना दी, दो भी तीन होगा चलेगा, ठीक है। ये काटने लग जाए, गुरु पे जो है दाग धब्बे से आने लग जाए या तिल उभर आए, ठीक है, गुरु पे एक दाग धब्बे या तिल उभरने लग जाए। केतु पे एक रेखा आपकी जो है ऐसे करके आई और ऊपर से महीन हो गई और नीचे से चौड़ी थी, ठीक है, ऊपर से महीन है नीचे से चौड़ी थी, या फिर कह लीजिए कि इस तरह की, की हो सकती है ये, मतलब ये अंदर की तरफ घूमी और ये भी अंदर की तरफ घूमे, ऊपर से जो है दोनों रेखाएं अंदर की तरफ घूमे। धन मान लीजिए इसकी वजह से आ गया, मान लीजिए इसकी वजह से आ गया और मान लीजिए इसकी वजह से आ गया, लेकिन धन रुकेगा नहीं। प्रयासों में मेहनत ज़्यादा करिएगा और ये स्थिति जब बने तो ऊपर वाले का नाम लीजिएगा और अपने माता-पिता का आशीर्वाद लीजिएगा, उसके बाद शुरू करिएगा। ये अच्छी स्थिति नहीं है। जो भी मैंने रेखाएं बताई ये नब्बे परसेंट वाली रेखा नहीं है, निन्यानवे परसेंट वाली रेखाएं हैं। इन रेखाओं को फ़र्क नहीं पड़ता है कि आपके हाथ हैं कि नहीं है। जैसे बहुत लोग कमेंट डालते हैं कि जिनके हाथ नहीं होते हैं क्या वो जीवन में, देखिए एक चीज़ समझ लीजिए, जब तक सांस चल रही है, परमात्मा ने जिस समय पे आपको भेजा है और जब तक सांस चल रही है, हाथ हो ना हो, अगर हाथ होते तो रेखाएं चलती रहती, रेखाएं इसी तरीके से चलती रहती। जब तक व्यक्ति सांस लेता है तब तक जो है जीवन चलता है रेखाओं का, बाकी हाथ होने से कोई विशेष मतलब नहीं है।
अगर आपको कार्यक्रम अच्छा लगा या फिर कह लीजिए कि वीडियो अच्छा लगा, बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहते हैं पंडित जी आप जो है डराते बहुत हैं। मैं डराता नहीं हूँ, मैं समझाता हूँ कि ये रेखा है तो मेरे कहने से ही मान लीजिए, नहीं तो लौट के मेरे पास ही आना पड़ेगा कि पंडित जी मेरा बड़ा नुकसान हो गया, आपने सही बताया था। अभी तक का मेरा अनुभव है, बहुत पुराना अनुभव है, बहुत लोगों से सीखने को मिला और जिन लोगों को से सीखने का मिला वो वैसे लोग आज की डेट में मिलते नहीं हैं। बस मैं यही कहना चाहूँगा। अभी के लिए बस इतना ही, नमस्कार।